इस ट्रिक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इनका step is यह जो आपके three bones है ठीक है और सिकल्स में अब इसका पूरा structure आपके से आद रख सकते हैं तो इसके लिए हमारी जो trick है सबसे पहले trick जानने से पहले आपको यह बता जेते हैं जो trick है वो ऐसे आपको एजिम करके आद रखना है समझा आपका जो year है it is a cave एक गुफा है ठीक है अब इसे इसका trick होगा हमारा अंदर इतना अंधेरा था अभी कुछ को आप c o h करके याद रखना है ठीक है कुछ audio audio सुनाई दे रहा था तरेक है कि चैने दे रहा था वीसे बूट जैसे जैसे बूट के audio होते हैं आवाज आते हैं अजीब से वैसे आपको गुफा में सुनाई देता और आप डर जाते हैं तो ऐसे आपको ट्रेक याद रखना है अंदर से हो जाएगा आपका औरिकल फिर इतना से हो जाएगा earlobe हम लोग यानि यहां से हम journey start करेंगे दीरे-दीरे हम यह सारे paths कवर करेंगे तो पहरा हो गया आपका औरिकल इतना से हो गया यह लोब अंधीरा से हो गया आपका ओडिटरी कैनाल यहां पर बहुत ज़्यादा अंधीरा होगा यहां पर इस वाले एरिया में पुरा कनाल सिस्टम है था था से आपको टिंपैनिक कैविटी याद रखना है ठीक है एर डूम तो आप याद रख लें सॉरकेलर्टि आपके डाक्स किया ट्यूबी बुलыеः या रख दे रही थो सुनाई दे सानाई यहां से मिलिकर डख्ट MAND तेंपूरल बोन फिर वेसे भूत तो आपको यहाद रखना है वेस्टी वियलर वी और याता है इसमें तो आपते से लिक्णा कि वेस्ती ब्यूलर ज जैसे तो आपको ऐसे याद रखना है कि गुफा में जब आप गए तो आपको गुफा पहले बाद तो बहुत अंधीरा था और आपको कुछ-कुछ आवाज यानि आ रहा था सुनाई दे रहा था एक दम भूच जैसे जैसे बूच की आवाज होती है डेंजर्स वैसे कुछ च सिकल्स जो हमारे तीन ओसिकल्स हैं थ्री बोन्स होते हैं हमारे पहला होता है आपका मैलियस जो सबसे अंदर होता है फिर होता है आपका इनकस फिर होता है आपका स्टैपीस तो इसके लिए हमारे पास जो ट्रिक है वो है आपका इधर आप इसको सिम करके याद रख सकते है या M, I, S मिस करके याद रख सकते हैं डिपेंड करता है आप सबसे इनर वाला आपका जो होता है वो आपका ये वाला S होता है तो आप अगर मिस करके याद रखेंगे तो ये सबसे अंदर वाला हो गया अगर आप सिम करके याद रखना तो I hope आपको ट्रिक अच्छी लगियो सो मिलते हैं आपको नेक्स ट्रिक वाली वीडियो में बाई, थैंक यू